आज हम लोग अपना VISTAS बुक का फोर्थ चैप्टर स्टार्ट करेंगे, the enemy. The enemy of course title समझ में आ रहा है कि दुश्मन को कहा जा रहा है। तो ये कहानी जो है, ये कहानी अमेरिका और जापान के बीच में है और सबको पता है कि अमेरिका और जापान का एक बहुत वेल नोन वॉर रहा है, जहाँ पे अमेरिका ने हिरोशिमा और नागासाकी पे बॉम्ब भी गिराया था। तो ये कहानी जो है ये लगभग उसी समय की है। तो उस टाइम पे जब दोनों कंट्रीज़ में वॉर चल रहा था, तो वॉर के दौरान जो है एक प्रिजनर ऑफ वॉर जो है अमेरिकन वॉरशिप का, वो बहता हुआ जो है जापानीज़ कोस्ट पे आ जाता है। तो जापानीज़ कोस्ट पे वो जहाँ पर आता है, तो वो जो घर होता है वहाँ पे कोस्ट पे, वो एक डॉक्टर का होता है, जापानीज़ डॉक्टर का। तो वो उसको वो मिलता है और वो जो है बहुत ही वाउंडेड हालत में होता है, बहुत घायल होता है, खून वून काफ़ी बह रहा होता है। तो अब डॉक्टर के सामने धर्म संकट ये आ जाता है कि वो क्या करे, वो एज अ पैट्रियट उसको जो है पुलिस को सौंपे या फर्स्ट वो एज अ डॉक्टर उसको जो है ठीक करे। तो यही धर्म संकट आता है। तो इस संकट में जो डॉक्टर सदाओ जो मेन कैरेक्टर है हमारे कहानी के, वो उसमें क्या करते हैं, वो कैसे उसको मतलब उसको वो बचाते हैं या वो उसको पुलिस को पकड़ा देते हैं या उसके बाद क्या करा जाता है, वो सब हमें कहानी के अंदर पता चलेगा। तो ये कहानी कहीं ना कहीं जो है हम कह सकते हैं ह्यूमैनिटी से रिलेटेड है और आ, मतलब एक वॉर के बारे में डिस्क्राइब करा गया, वॉर कैसा है, क्या नुकसान होता है और उसके नतीजे क्या क्या हैं। तो कहीं ना कहीं ये कहानी जो है एक ह्यूमैनिटी की तरफ घूम रही है। ठीक है, चलिए देखते हैं। So before you read, it is the time of the world war. An American prisoner of war is washed ashore in a dying state and is found at the doorstep of Japanese doctor. ठीक है, जो अभी बताया मैंने आपको। सो ये कहानी जो है वर्ल्ड वॉर के टाइम की और एक अमेरिकन प्रिजनर जो है बहता हुआ बिल्कुल घायल अवस्था में मरने की हालत में जो है जापानीज डॉक्टर के डोर स्टेप पे आ जाता है। तो अब वो क्या करे, should he save him as a doctor और hand him over to the army as a patriot. वो जो है एक देशभक्त की तरह आर्मी को उसको सौंप दे क्योंकि दुश्मन तो है ही वो, या पहले एज अ डॉक्टर उसको बचाए। ठीक है, चलिए देखते हैं। So doctor Sadao Hoki's house was built on a spot of the Japanese coast. तो डॉक्टर सदाओ होकी इनका पूरा नाम है और हमारे जो कैरेक्टर है मेन कैरेक्टर डॉक्टर सदाओ ही है। तो इनका जो घर था वो जापानीज कोस्ट पे बना हुआ था। कोस्ट सब समझते हैं, जो समुद्री किनारा होता है उसको कोस्ट कहा जाता है। तो जापानीज कोस्ट पे इनका घर बना हुआ था। Where as a little boy he had often played. और ये घर मतलब बचपन से वो वहीं पर रह रहे हैं, यानी वो घर उनके फादर के टाइम का बनाया हुआ है और उनका सारा बचपन उसी घर में बीता है। The low square stone house, low square इसलिए बोल रहे हैं द लो, ठीक है, कॉमा, सो द लो माने क्योंकि उस घर की हाइट जो है वो थोड़ा कम थी, वो ऐसे ही घर बनाए जाते हैं जापान में, तो लो हाइट का वो घर था। एंड स्क्वायर स्टोन हाउस, और स्क्वायर स्टोन से जो है वो बनाया गया था। वो सेट अपॉन द रॉक्स, वो जो बीच थी, रॉक्स वाली बीच थी, वहाँ पर ऊपर उसको जो है मतलब बीच था और बीच पे फिर बड़े बड़े पत्थर होते हैं और फिर पत्थरों के ऊपर जो थोड़ा लैंड वाला एरिया होता है, तो वहाँ पर उधर जो है उसको घर को बनाया गया था। Narrow beach that was outlined with bent pines, और उस घर की जो आ, हम कह सकते हैं एक तरह बाउंड्री थी, वो बाउंड्री पाइन ट्रीज जो होते हैं उन पाइन ट्रीज से उस घर की जो है वो बाउंड्री कर रखी थी, जैसे बीच पे अक्सर हमको हाउसेज मिलते हैं।
So as a boy Sadao had climbed the pine supporting himself on his bare feet as he had seen man do in the South Seas when they climb for coconuts. तो सदाओ बताते हैं अक्सर जब वो साउथ सीज़ में जाते थे, साउथ सीज़ की तरफ विज़िट करने जाते थे, घूमने जाते थे, तो वहाँ पर वो देखते थे कि लोग कैसे कोकोनट के पेड़ पे चढ़ रहे हैं। तो बिल्कुल वैसे ही सदाओ भी बचपन में कहते हैं कि मैं भी घर आके जो है उस जो पाइन ट्रीज़ हैं हमारे यहाँ पे, मैं भी उन पे जो है बिल्कुल कोकोनट पे जैसे लोग चढ़ते हैं वैसे ही मैं भी उनको कॉपी करके अपने पाइन ट्रीज़ पे चढ़ने की कोशिश करा करता था। And his father had taken him often to the islands of those seas. और उनके फादर भी जो हैं वो साउथ सीज़ की तरफ जो आइलैंड थे, जापान जापान के जो आइलैंड थे, वो अक्सर वहाँ पर उनको जो है ले जाया करते थे घुमाने। And never had he failed to say to the little brave boy at his side those islands yonder. Yonder कहते हैं मतलब एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे कोई चीज़ हो ना तो उस डायरेक्शन में पॉइंट करते हुए बोलते हैं तो उसको यॉन्डर कहते हैं। Those islands yonder ऐसे पॉइंट करते हुए, they are the stepping stones to the future for Japan. तो जो डॉक्टर सदाओ के फादर होते हैं, वो डॉक्टर सदाओ के फादर क्या करते हैं, वो जब ले जाते थे तो थोड़े फिलोसफिकल टाइप थे वो, और जो है बड़े बड़े आदर्शों वाली और ऐसी बातें सिखाने वाले थे वो। तो जो वो जापान जब वो ले जाते थे डॉक्टर सदाओ को, तो उन आइलैंड्स की तरफ वो ऐसे पॉइंट करके बोलते थे कि देखो सदाओ, यही हमारे जापान का फ्यूचर है। माने वो अपने धरती को, अपने देश को जो है वो डिनोट करते थे और कहते थे यही हमारे देश का फ्यूचर है, मतलब यही हमको जो है आगे बढ़ाएगा। So where shall we step from them, Sadao had asked seriously. तो सदाओ तो बच्चे थे तो वो अपनी चाइल्डिश एक वे में जो है वो बचकानी सी बातें पूछते थे, अच्छा फादर ये हमारा फ्यूचर है तो ये हमें कहाँ लेके जाएगा? तो who knows, his father had answer. तो फादर फिर वही फिलोसफिकल जवाब देते थे और फादर कहते थे who knows, क्यों? Because future is unpredictable, पता नहीं फ्यूचर में कहाँ कब क्या होने वाला है। तो उसके फादर कहते थे who knows, किसे पता है, who can limit our future, हमारा फ्यूचर कौन लिमिट कर सकता है, क्योंकि फ्यूचर तो अनप्रेडिक्टेबल है, कौन फ्यूचर में कहाँ कब कैसे चला जाए कुछ नहीं पता। So it depends on what we make it, ठीक है। तो कहते हैं फ्यूचर तो अनप्रेडिक्टेबल है, पर हम फ्यूचर में कहाँ जाएंगे ये सब हम पे डिपेंड करता है। तो हम अपने देश का, अपनी कंट्री का फ्यूचर कैसा बनाएंगे ये सब हम पे डिपेंड करता है। ऐसा सदाओ के फादर जो है सदाओ को सिखाया करते थे। So Sadao had taken into his mind, Sadao has taken into his mind as he did everything his father said. तो सदाओ जो है मतलब बहुत ही हम कह सकते हैं ओबीडियंट चाइल्ड थे। तो सदाओ के फादर ने जो भी उनको सिखाया, जो भी उनको कहा, वो अपने फादर की हर एक बात को जो है अपने मन में उतार के रखते थे, याद रखते थे। And his father who never joked or played with him but who spent infinite pains upon him who was his only son. तो सदाओ मतलब सदाओ कहते हैं बहुत ओबीडियंट थे, अपने फादर की हर बात को मानते थे और अपने उन फादर की बात को मानते थे जिन फादर ने कभी भी सदाओ के साथ कोई ऐसा मजाक नहीं करा, हंसी मजाक नहीं करा, कभी खेले नहीं, बल्कि उनको क्या दिए, इनफाइनाइट पेन्स दिए, ठीक है। माने उनको ऐसा डांटते रहे, हमेशा सीरियस रहे, उनको हमेशा जो है उनके जो है वह जो उनके काम होते थे ड्यूटीज़ उनको फॉलो करने के लिए हमेशा कहते रहे उनको। तो ये वो फादर थे। और वो वो भी इतना इनफाइनाइट पेन किसको देते थे? अपने अकेले बच्चे को, जो उनका अकेला बच्चा था, डॉक्टर सदाओ उनके अकेले बेटे थे, और उन्हीं के साथ वो ऐसा करते थे। तो अभी अभी, अब सदाओ फिर भी क्यों मानते थे कि सदाओ को पता था कि उनके फादर ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि उनको पता था उनके फादर उनका भला चाहते हैं, उनका अच्छा चाहते हैं, और वो एक वो एक अच्छी तरफ जाएं, वो कोई डाइवर्जन में ना आए, कोई गलत राह ना पकड़ लें, इसलिए वो ऐसा कर, करते थे। सदाओ भी जानते थे, इसलिए सदाओ, हम ये नहीं कह सकते सदाओ के फादर उनको डांटते मारते थे या सदाओ जो है उनसे डरते थे, नहीं, सदाओ अपनी कर्तव्य के लिए सीरियस थे और उनको पता था उनके फादर भी यही चाहते हैं, तो वो अपने फादर की रेस्पेक्ट करते थे। Sadao knew that his education was his father's chief concern. और सदाओ को ये भी पता था कि उनकी एजुकेशन जो है उनके फादर की सबसे बड़ी चिंता है। So for this reason he had been sent at twenty two to America, और शायद यही कारण था इसलिए उनको 22 साल की उम्र में जो है अमेरिका भेजा to learn all that could be learn of surgery and medicine. तो उनको जो है 22 साल की उम्र में अमेरिका भेजा, क्या पढ़ने के लिए? सर्जरी और मेडिसिन के बारे में और आगे की पढ़ाई करने के लिए। So he had come back at thirty. America से वो 30 साल के होते हैं जब वापस आते हैं। अमेरिका में जो है उन्होंने 8 साल गुजारे। And before his father died he had seen Sadao become famous not only as a surgeon but as a scientist. ठीक है, बुक है आप लोगों के पास तो इसको अंडरलाइन करिएगा कि सदाओ के फादर ने मरने से पहले सदाओ को फेमस सर्जन ही नहीं बल्कि जापान का फेमस साइंटिस्ट बनते हुए भी उन्होंने उनको देख लिया था। यानी अब प्रेजेंट टाइम में सदाओ क्या है, सदाओ वहाँ पे जापान के फेमस साइंटिस्ट भी हैं और फेमस सर्जन भी हैं। So because he was perfecting a discovery which would render wounds entirely clean. और वो जो है क्या साइंटिस्ट क्यों थे, क्योंकि वो एक ऐसी डिस्कवरी पे काम कर रहे थे जो वाउंड्स को ट्रीट करने के काम आती है। एक ऐसा ट्रीटमेंट ढूंढ रहे थे जिससे वाउंड्स को ट्रीट करा जाए, घाव को ट्रीट करा जाए, जिससे वो जल्दी से जल्दी जो है वो भर जाए, जल्दी से जल्दी साफ़ हो जाए, जल्दी जल्दी जो है वो ठीक हो जाए। तो ऐसी वो एक डिस्कवरी कर रहे थे। सो ऑल्सो एंटायरली कहना he had not been sent abroad with the troops. और शायद यही कारण था कि उनको जो है ट्रूप्स के साथ नहीं भेजा। ट्रूप्स बोलते हैं जो सैन्य टुकड़ी होती है। तो वॉर चल रहा था तो वॉर में डॉक्टर्स वगैरह को भेजते हैं, तो जापान में और भी डॉक्टर्स वगैरह जाते थे, बट कहते हैं डॉक्टर सदाओ को नहीं भेजा ट्रूप्स के साथ, क्यों? क्योंकि वो जापान के फेमस साइंटिस्ट और सर्जन थे। तो एक कारण तो ये था क्यों नहीं भेजा, क्योंकि अब वॉर में थोड़ी ना गोली पूछ के लगेगी, अच्छा भाई डॉक्टर के नहीं लगना, या अच्छा आप तो फेमस साइंटिस्ट हैं तो आपके नहीं लगना, तो ऐसे तो नहीं लगी, वॉर में तो किसी को भी गोली लग सकती है। तो कंट्री क्या करते हैं, जो उनके मतलब इंपॉर्टेंट लोग होते हैं उनको ऐसे वॉर वगैरह पे भेजा नहीं जाता, क्योंकि वो आगे और भी चीज़ों के लिए काम आ सकते हैं।
तो कारण तो ये था, तो एक कारण तो ये था। दूसरा कारण एक और है जो हो सकता है ज़्यादा हो कि इसी वजह से उनको ना भेजा हो। दूसरा कारण क्या था देखिए, also he knew there was some slight danger that the old general, जो जनरल जापानीज आर्मी के जनरल थे, might need an operation for a condition for which he was not now being treated medically. और दूसरा कारण ये था कि जो जापानीज आर्मी के जो ओल्ड जनरल थे वो भी काफ़ी उनकी तबीयत ख़राब रहती थी और उनको भी ट्रीटमेंट के लिए कभी भी किसी वक्त भी ज़रूरत पड़ सकती थी, उनको ऑपरेशन वगैरह की। And for this possibility Sadao was being kept in Japan. और शायद यही कारण था कि इस वजह से भी उनको जापान में रखा गया और उन्हें कहाँ नहीं भेजा गया, उनको ट्रूप्स के साथ नहीं भेजा गया। ठीक है, क्यों? क्यों पता लगता कि वो वहाँ ट्रूप्स के साथ चले गए वॉर में और वहाँ डॉक्टर सदाओ की गोली लग गई, यहाँ पता लगा जनरल के भी दर्द उठ गया, उनको भी ऑपरेशन करना था, अब उनका ऑपरेशन कैसे होगा? क्यों? क्योंकि जनरल को सिर्फ एक ही डॉक्टर पे भरोसा था, वो थे डॉक्टर सदाओ। तो शायद ये भी कारण हो सकता है कि जनरल को नहीं चाहता था जनरल कि सदाओ जो है वॉर में जाए। So clouds were rising from the ocean now. ठीक है, अभी एक सीन हमको दिखा रहे हैं तो आप इमेजिन करिए इसको कि सदाओ का घर वहीं बीच पर है और सामने उनको ओशन दिखाई दे रहा है। कहते हैं क्लाउड्स वर राइजिंग माने एक हल्की सी जो धुंध सी उठती है पानी के ऊपर से, तो वो पानी के ऊपर वो हल्का हल्का सा धुंध उठ रहा है वहाँ पे। And the unexpected warmth of the past few days had at night dawn heavy fog from the cold waves. और पिछले कुछ दिनों से गर्मी ज़्यादा हो रही थी, हाँ काफ़ी हॉट डेज हो रहे थे, तो उसकी वजह से जो है आज कोल्ड वेव्स और वो हाई प्रेशर लो प्रेशर का जो चक्कर होता है उसकी वजह से जो है आज बताते हैं कि पानी के ऊपर काफ़ी सारा फॉग जो है वो बन गया था। तो वो काफ़ी सारा फॉग बनता हुआ समुद्र की तरफ से जो है अब लैंड की तरफ आ रहा था। So Sadao watched mist hide outlines of a little island near the shore. तो सदाओ देख रहे थे कि उनके बालकनी से दिख रहा था कि सामने वाला जो आइलैंड है वो उस धुंध में जो है कोहरे की वो छुपता चला जा रहा है। And then some creeping up the beach below the house. और थोड़ी देर में जो ऐसा वो क्रीप करता हुआ जो है वहाँ घर के पास भी आ जाएगा, उन बीच तक आ जाएगा। And wreathing around the pines, फिर इन पाइंस के जो पेड़ हैं इन्हें भी सराउंड कर लेगा। And in a few minutes fog would be wrapped about the house too. और फिर कुछ ही मिनट्स में जो है वो फॉग जो है अब उनके घर को ही पूरा रैप कर लेगा, फिर कुछ भी दिखाई नहीं देगा। So then he would go into the room where Hana his wife, ठीक है अंडरलाइन करेगा, ये दूसरा कैरेक्टर है हैना, हैना उनकी वाइफ का नाम था। तो फिर वो उन्होंने सोचा कि फिर जो है मैं अंदर वाइफ के पास, हैना के पास जाऊंगा, जहाँ पे वो दो बच्चों के साथ उनका जो है वेट कर रही हैं। ठीक है, सो सदाओ जो है अभी इमेजिन करिए, सदाओ जो है अपने घर, उनका काफ़ी सुंदर घर है, बढ़िया घर है, और वो अपनी बैल्कनी में खड़े हैं, जो बैल्कनी इधर ओशन की साइड फेसिंग है, और बैल्कनी में खड़े होकर वो जो नेचर की ब्यूटी है वो उसको देख रहे हैं और काफ़ी अच्छा लग रहा है उनको। समुद्र में ऐसे धीरे धीरे वो कोहरा बनता हुआ उनको दिखाई दे रहा है, सामने वाला जो आइलैंड है वो भी छुप चुका है, उनको पता है पाइंस के ट्रीज़ भी थोड़ी देर में छुप जाएंगे और फिर उनका घर भी जो है पूरा कोहरे में रैप हो जाएगा। और जब कुछ नहीं दिखाएगा देगा तो उन्होंने सोचा तब उस टाइम जो है मैं फिर घर में अंदर चले जाऊँगा, क्योंकि उनकी वाइफ उनका वेट कर रही थी।
But at this moment the door open and she looked out, a dark blue woollen haori over her kimono. पर वो इतना सोच ही रहे थे कि इतने में देखते हैं दरवाज़ा खुलता है और देखते हैं उनकी वाइफ जो है खुद बैल्कनी में आ गई है और उन्होंने एक डार्क ब्लू वुलन हैओरी पहना है। हैओरी जो है एक जापानीज ट्रेडिशनल ड्रेस होती है ये, तो वो किमोनो, किमोनो, किमोनो हैओरी ये सब ट्रेडिशनल ड्रेस हैं जापान की। तो उन्होंने किमोनो पहना हुआ और उसके ऊपर उन्होंने हैओरी पहनी है। हैओरी एक लूज गारमेंट की तरह होता है। So she came to him affectionately and put her arm through his as he stood, smiled and said nothing. तो वो आती हैं और वो आके बहुत अफेक्शनेटली, बहुत प्यार से जो है आके सदाओ का हाथ पकड़ते हैं और दोनों एक दूसरे की तरफ स्माइल करते हैं और वो भी वहाँ पे खड़ी हो जाती हैं। He had met Hana in America. तो डॉक्टर सदाओ जो थे वो हैना से अमेरिका में मिले थे, but he had waited to fall in love with her until he was sure she was Japanese. पर वो हैना के प्यार में तब तक नहीं पड़े जब तक उन्हें ये क्लियर नहीं हो गया कि हैना अपनी रेस में प्योर है, माने वो हैना प्योर जापानीज़ है कि नहीं। क्यों? क्योंकि उनको पता था कि अगर his father would never have received her unless she had been pure in her race, क्योंकि उनको पता था कि उनके फादर जो है बिल्कुल भी रिसीव नहीं करेंगे एज आ, उनको डॉटर इन लॉ अगर वो क्या नहीं होंगी, अपनी रेस में प्योर नहीं होंगी, यानी अगर वो प्योर जापानीज़ नहीं होंगी। तो उन्होंने जब तक ये नहीं पता कर लिया कि उनके फादर मदर दोनों जापानीज़ हैं कि नहीं, तब तक उन्होंने हैना से जो है प्यार नहीं करा। यानी हालांकि वो हैना को देखते ही हम कह सकते हैं लव एट फर्स्ट साइट उनको हो गया था, वो कैसे हुआ था अभी आगे पता लगेगा, बट वो तब तक मतलब कंफर्म नहीं करा उन्होंने जब तक उनको ये नहीं पता लग गया कि हैना भी जो है जापानीज़ हैं। So he wondered often whom he would have married if he had not met Hana. तो अब, अब उनका जो मैरिड लाइफ है बहुत अच्छी गुजर रही है और हैना भी बहुत अच्छी पार्टनर निकली है। तो कभी-कभी जो है उनको ऐसा लगता है डॉक्टर सदाओ को कि अगर उन्होंने हैना से शादी ना करी होती तो आज पता नहीं किससे उनकी शादी हुई होती और उनकी लाइफ कैसे चल रही होती। And by what luck he found, found her in the most casual, और वो ये भी सोचते हैं कि कितने कैजुअल वे में हैना उनको जो है मिली थी। By chance literally at an American professor house, और बाय चांस उनको जो है वो हैना मिली थी और फिर उनसे बातचीत हो गई और आज वो उनकी वाइफ है। अगर वो उस दिन वहाँ ना जाते तो शायद वो मिलती नहीं। अमेरिकन प्रोफेसर के घर पे उनको मिली थी और बहुत ही कैजुअल वे में। The professor and his wife had been kind people and anxious to do something for their few foreign students. वो जो प्रोफेसर थे अमेरिका में, वो और उनकी वाइफ जो है बहुत ही काइंड नेचर के थे, बहुत ही काइंड एटीट्यूड के थे। तो वो लोग बेचारे हमेशा सोचते रहते थे कि हमको जो अपने जो फॉरेन स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कुछ करना चाहिए। वो ऐसा क्यों सोचते थे? क्योंकि उनको लगता था कि यार ये सब बच्चे अपने देश छोड़कर जो यहाँ पर आए हुए पढ़ाई करने, अपने माँ बाप से दूर और सबसे दूर, और यहाँ पर इनको ऐसा अकेलापन महसूस ना हो, इनको जो है अलग थलग सा ना लगे, तो हम इनको बुलाते हैं। तो वो दोनों हस्बैंड वाइफ प्रोफेसर जो थे, वो दोनों प्रोफेसर और उनकी वाइफ जो थी, उनकी वाइफ प्रोफेसर नहीं थी, वो प्रोफेसर थे और उनकी वाइफ, वो दोनों ऐसा पार्टी वगैरह ऑर्गेनाइज़ कराते थे, गेट टुगेदर ऑर्गेनाइज़ कराते थे और सब बच्चों को जो है वहाँ पे फॉरेन स्टूडेंट्स को बुलाते थे।
And the students though bored, हालाँकि जो स्टूडेंट्स थे वो उनकी इस पार्टी से गेट टुगेदर से बोर होते थे, बट फिर भी वो क्या करते थे, एक्सेप्टेड this kindness, फिर भी वो इस काइंडनेस को एक्सेप्ट करते थे, ठीक है। क्यों? ये मैनर्स वाली बात होती है। अब आप किसी के घर पर जाओ और वो आपके लिए थोड़ा अरेंजमेंट करे और आप कहें कि अरे मतलब खाने में कुछ बनाया, आप कह रहे नहीं नहीं ये क्यों बना लिया, ये तो सब्जी हमें पसंद ही नहीं है, हटाओ इसको, आप ऐसे थोड़ी कहेंगे। अगर आप ऐसे कहेंगे तो आप मैनरलेस हैं, तो ऐसे थोड़ी कहेंगे, हमें तो रेस्पेक्ट करनी होती है उनकी पूरी। तो इसलिए, इसीलिए वो बच्चे भी क्या करते थे, उनको लगता था कि यार हालाँकि बोर तो होते हैं पर ऐसे थोड़ी कहेंगे प्रोफेसर आप, आप मत करा करो, हम बोर हो जाते हैं। तो उनको लगता था यार बेचारा वो अगला हमारे लिए इतना सोच रहा है, इतना कुछ कर रहा है, तो हमको जो है जाना चाहिए। तो सब बच्चे वहाँ पे जो है जाते थे। Sadao had often told Hannah how nearly he had not gone to Professor Harley's house that night. तो वो जो है अक्सर उनको बताते भी रहते हैं हैना को डॉक्टर सदाओ कि जिस दिन वो हैना से मिले थे उस दिन उनका बिल्कुल भी प्रोफेसर हार्ले के घर पे जाने का मन नहीं था और वो बिल्कुल जाना भी नहीं चाहते थे, बट फिर भी जो है वो किसी तरह वहाँ पहुँचे। क्यों नहीं जाना चाहते थे? उनको लगता था the rooms were so small, उनको लगता था प्रोफेसर के घर के जो कमरे हैं वो काफ़ी छोटे हैं, वो खाना भी काफ़ी बेकार बनाते थे और जो प्रोफेसर की वाइफ थी वो काफ़ी वॉल्यूबल थी, यानी वो बहुत ही तेज़ तेज़ आवाज़ में जो है वो बातें करा करती थी, तो उनको जो है वो भी ठीक नहीं लगता था। But he had gone and there he had found Hannah, पर वो वहाँ पर गए और उनको जो है वहाँ पे कौन मिली, उनको वहाँ पे हैना मिली, आ न्यू स्टूडेंट, एक नई स्टूडेंट जो वहाँ पर आई हुई थी। And had felt he would love her if it were at all possible. और वो देखते ही जो है हैना को जो है आ, कह सकते हैं कि उनके प्यार में पड़ गए, उनके उनको लव करने लगे। क्यों? क्योंकि वो उनको देखने में अच्छा लगा उनको, तो उनको रहा कि मेरे को हैना से ही जो है अब शादी करनी है। तो वो अक्सर बताते रहते हैं हैना को कि अगर वो उस दिन वहाँ पे ना आए होते तो शायद वो हैना से ना मिलते और शायद वो उससे शादी भी ना कर पाते। So now he felt her hand on his arm and was aware of the pleasure it gave him. तो अब जो है वो उन्होंने हाथ, हैना ने हाथ जो है वो डॉक्टर सदाव के कंधे पे रखा हुआ है और दोनों एक दूसरे को जो है काफ़ी अच्छे से जो है फील कर रहे हैं। And even though they had been married years enough to have the two children, और कहते हैं उन्हें शादी के काफ़ी साल हो गए, उनके दो बच्चे भी हो गए, बट आज भी उन दोनों के बीच में जो बॉन्डिंग है, जो उनके बीच में एक अफेक्शन अफेक्शन है, वो काफ़ी अच्छा है। मतलब एक जैसा हस्बैंड वाइफ में होना चाहिए, दोनों एक दूसरे को काफ़ी प्यार करते हैं, ठीक है। तो अभी हम ये सब क्यों पढ़ रहे हैं, ये सब क्यों आ रहा है इसमें कि कहानी हम थोड़ा ऐसा लग रहा है हट रही है, बट कहानी हट नहीं रही है। मैंने स्टार्टिंग बोला था आप इस सीन को इमेजिन करते रहिए, क्योंकि अभी ऑथर जो एक नया सीन हमारी कहानी में लेकर आने वाला है वो बिल्कुल एकदम से शॉकिंग होगा, तो इसलिए वो हमको ऐसा सीन क्रिएट करा रहा है, ठीक है। तो आप ये सीन अपने दिमाग में क्रिएट रखिए कि डॉक्टर सदाव अपनी बैल्कनी में खड़े हैं और ऐसा धीरे धीरे वो मतलब नेचर नेचर की ब्यूटी को फील कर रहे हैं, कोहरा जो है वो आ रहा है धीरे धीरे उनको दिखाई दे रहा है। आप फील करिए कैसा हो रहा होगा। इतने में उनकी वाइफ आ जाती है और दोनों हस्बैंड वाइफ ने एक दूसरे का हाथ पकड़ रखा है, काफ़ी अफेक्शनेटली वो दोनों जो है वहाँ पर खुद दोनों खड़े होकर जो है नेचर की ब्यूटी को फील कर रहे हैं वहाँ पर।
So for they had not married heedlessly in America और ऐसा नहीं हुआ दोनों एक दूसरे के प्यार में पड़े तो उन्होंने जो है वहीं अमेरिका अमेरिका में शादी करके जो है कि चलो अब चलते हैं, कुछ नहीं होगा। ऐसा नहीं उन्होंने कुछ नहीं करा। They had finish their work at school and had come home to Japan उन्होंने अपनी पढ़ाई वगैरह ख़त्म करी, जापान वापस आए and when his father had seen her the marriage had been arrange in the old Japanese way और फिर जब उनके फादर वगैरह से कंफर्मेशन ले ली सबने, दोनों ने अपने घर पे तो उसके बाद उनकी मैरिज को अरेंज करा गया और वो भी कैसे? In the old Japanese way ठीक है ओल्ड जापानीज वे क्यों? क्योंकि उनके फादर जो थे, उनके फादर जो हैं, इन चीज़ों के काफ़ी सख्त रहते थे कि हमको जो अपना ट्रेडिशन कल्चर ही फॉलो करना चाहिए। तो उन्होंने अमेरिका वगैरह शादी नहीं करी, वापस आए और उनके फादर ने एक ओल्ड जापानीज वे में उनकी शादी को जो है करवाया। And Hana had talked everything over before and हालाँकि दोनों ने जो है आप शादी से पहले का जो है बातचीत वगैरह सब हो गया था उनका। And they were perfectly happy और अब कैसे हैं वो लोग? एकदम परफेक्टली हैप्पी हैं हैप्पी मैरिड लाइफ उनकी चल रही है। And she laid her cheek against his arm अब जो हैना जो है, अभी दोनों हाथ पकड़ खड़े थे, अब हैना ने अपना चीक जो है वो डॉक्टर सदाओ के आर्म पे रख देते हैं और जो है दोनों अब किधर, समुद्र की तरफ़ जो है वो देख रहे थे कोहरे को बनते हुए। ना अब यहाँ से देखिएगा, ठीक है? So it was at this moment that both of them saw something black out of the mist ठीक है? अब क्या होता है, दोनों देखिए कितने अफेक्शनेटली खड़े थे, कितना अच्छा फील कर रहे थे और वो समुद्र की तरफ़ देख रहे थे। फिर एकदम से उन्हें क्या दिखाई देता है कि समुद्र में से कुछ जो है ब्लैक ब्लैक जो है, वो जो धुंध हो गई उस धुंध में उन्हें कुछ ब्लैक ब्लैक जो है बाहर निकलता हुआ दिखाई दे रहा है और वो चौंक जाते हैं। क्यों? क्योंकि उस तरफ़ से कभी भी समुद्र में से कोई भी चीज़ बाहर नहीं आ सकती। क्यों? क्योंकि वो जो बीच थी वो काफ़ी रॉकी बीच थी। मतलब एक तरफ़ तो होता है जहाँ पे पानी वो रहता है और सब ऐसा नहाने वगैरह का सब बोटिंग वगैरह कर सकते हैं, पर बीच का एक किनारा ऐसा होता है जहाँ पे बड़े बड़े पत्थर पड़े होते हैं, तो वहाँ पर आप ना तो तैर सकते हैं, ना जा सकते हैं, ना बोट वगैरह चल सकती है, और उस तरफ से जो है कुछ चीज़ बाहर आ रही है, तो इसलिए वो दोनों कंफ्यूज हो जाते हैं। So it was a man, he was flung up out of the ocean. और वो क्या था, वो एक आदमी था जो ऐसा वहाँ ओशन में से बहता हुआ जो है वहाँ पे वापस आ रहा था, वो सॉरी वहाँ से बाहर निकल रहा था। And it seem to his feet by a breaker. And his feet by a breaker क्यों? माने कि वो जो पैर रख रहा था ऐसे बहुत लड़खड़ाता हुआ जो है ऐसे धीरे धीरे जो है मतलब अपने पैरों को या अपने बॉडी को वो मूव कर रहा था। एंड ही स्टैगर्ड, स्टैगर्ड बोलते हैं मतलब अनस्टेडिली वॉक करना, यानी ऐसे परफेक्टली पैरों को ना रखना, ऐसा इधर उधर रखना। ही स्टैगर्ड अ फ्यू स्टेप्स, वो कुछ स्टेप्स आगे की तरफ लेता है। And his body outline against the mist. तो जो धुंध थी, कोहरा बहुत धीरे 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 बढ़ रहा था और उसने जैसे दो चार कदम रखे तो थोड़ा सा उसकी स्पीड बनी और वो कोहरे से बाहर आ गया। और जैसे ही वो बाहर आया तो अब उसकी बॉडी साफ साफ किसको दिखाई दी, डॉक्टर सदाओ और हैना को। And outline against the mist, his arms above his head. His arms above his head, उसने जो है सर के ऊपर ऐसा जो है हाथ जो है अपने सर के ऊपर करके जो है वो ऐसा मतलब एक अपने आप को संभालने वाली पोजीशन में करता हुआ जो है वो बाहर की तरफ आ रहा था। Then the curled mist hid him again और फिर इससे क्या हुआ, फिर जैसे वो कुछ ही स्टेप चल पाए, ज़्यादा चल नहीं पाए, तो इतने में फिर कोहरा पीछे से और फिर से उसको ढक लिया। तो अब एकदम से क्या हुआ, अब देखिए वो दोनों वहाँ पे खड़े थे, खूब अच्छा जो है दोनों ने ऐसा फील कर रहे थे, फिर एकदम से उनको सामने वो पर्सन दिखाई देता है और ऐसा लड़खड़ाती हुई हालत में वहाँ से बाहर निकल कर आ रहा है, तो एकदम चौंक जाते हैं वो लोग। Who is that, Hannah cried. तो हैना एकदम से जो है चौंकते हैं और हैना चिल्लाते हैं, अरे वो क्या था। And she dropped Sadao's arms, एकदम सदाओ का हाथ छोड़ती है। And they both leaned over the railing of the veranda, और दोनों फिर बैल्कनी में भागते हैं और जो वेरांडा की उनके आगे वाली रेलिंग थी वहाँ जाके खड़े होकर देखते हैं, जिससे थोड़ा पास से देख सकें। Now they saw him again, फिर उनको दिखाई देता है कि अरे यार वो तो सच में एक पर्सन है। The man was on his hands and knees crawling, और अब वो चल नहीं रहा है, अब तो वो क्रॉलिंग वाली पोजीशन में आ गया, यानी घुटनों के बल वाली पोजीशन में आ गया है। Then they saw him again fall on his face and lie there, और फिर वो देखते हैं कि दोबारा से बस वो दो चार स्टेप चला और अब उल्टा ही वहाँ पर जो है वो गिर गया है रेत में। A fisherman perhaps, Sadao said, wash from his boat, और सदाओ जो है फिर फटाफट वहाँ से भागता है और उसको देखने के लिए, और वो ऐसा भागते भागते ऐसा मतलब अंदाज़ा लगा रहा है, कहता है मुझे लगता है शायद ये कोई फिशरमैन होगा और ये जो है अपनी नाव से जो है बह गया होगा, नाव में गिर विर गया होगा समुद्र में और ये बहता हुआ यहाँ पर आ गया है। He ran quickly down the steps and behind him Hannah came. वो इतना कहने के साथ जो है फटाफट जीने से जो है वो अपने स्टेयर से नीचे की तरफ भागते हैं और वहाँ पर उसको देखने के लिए, और पीछे पीछे हैना भी आती है and her white sleeve flying. White sleeve क्यों? क्योंकि उन्होंने किमोनो पहना होता, किमोनो एक जो है ऐसा ड्रेस होता है, उसकी वाइट स्लीव्स काफ़ी बड़ी होती हैं, तो ऐसे इसकी स्लीव्स फ्लाई करती हुई आ रही हैं और हैना पीछे पीछे भाग के आ रही है, डॉक्टर सदाओ आगे आगे, और दोनों ऐसा भागते भागते बात कर रहे हैं, अंदाज़ा लगा रहे हैं कौन होगा। A mile or two away the either side there were fishing villages, but there was only the bare and lonely coast, dangerous with rocks. तो सदाओ कहते हैं यार फिशिंग विलेज तो यहाँ से एक दो मील की दूरी पर है और ये यहाँ पर कैसे आ गए, ये तो बिल्कुल लोनली कोस्ट है, यहाँ तो कुछ भी नहीं आता, यहाँ तो कोई ना बोटिंग बोट चलाता है, ना कोई तैरता है, ना कोई घूमने आता है, तो यहाँ पर क्यों आ गया? क्योंकि ये बीच तो कैसी है, ये वाली साइड तो जो है कैसी है, डेंजरस विद रॉक्स, यहाँ तो बड़ी बड़ी रॉक्स हैं। The surf beyond the beach was spiked with rocks, और वो जो सर्फ जहाँ पर सर्फ माने वो जो एकदम से समुद्र की लहर आती है यहाँ पत्थरों से टकराती है, और जिसकी ऐसे जो पत्थर हैं कैसे हो रखे हैं, दे आर स्पाइक, स्पाइक्ड माने ऐसे नुकीले पत्थर हो रखे हैं, तो, तो यहाँ पर तो आने का कोई मतलब नहीं है किसी का भी। So somehow the man had managed to come through them, पर मैं सोच रहा हूँ इसके बारे में कि ये कैसे निकल कर इन पत्थरों के बीच में से आ गया, इतने नुकीले पत्थरों के बीच में से बचकर कैसे आ गया। But he must be badly torn, पर कहता है कि ये आ ज़रूर गया होगा, पर मुझे पक्का पता है ये क्या हो रहा होगा, ये बुरी तरीके से घायल हो रहा होगा। ऐसा अंदाज़ा कौन लगाते हैं? ऐसा अंदाज़ा डॉक्टर सदाओ लगाते हैं।